हेलो वीवर, crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है टॉन्सिल के विषय में। टॉन्सिल की बीमारी में अचूक है ये नुस्खे। दोस्तों, आज के समय में टॉन्सिल की समस्या काफ़ी देखने को मिलती है, खासकर कि बच्चों में। बच्चों को तो टॉन्सिल की बीमारी लगी ही रहती है और नौबत operation तक की आ जाती है, जिससे बच्चों को काफ़ी कठिनाई का सामना करना पड़ता है। और न सिर्फ बच्चों को बल्कि उनके साथ साथ उनके पेरेंट्स को भी। इस बीमारी में बच्चों को बार बार बहुत अधिक बुखार होने लग जाता है। टॉन्सिल में गले में तलवे के नीचे दो गांठें होती हैं, इनमें से एक या दोनों कभी-कभी फूल जाती हैं, जिससे खाना पीना कठिन हो जाता है, निगलने में भी दर्द होता रहता है। इसके हो जाने पर रोगी को बर्फ जैसी ठंडी चीज़ें नहीं देनी चाहिए। टॉन्सिल शरीर के आवश्यक अंग हैं, जहाँ तक हो सके इनका operation नहीं कराना चाहिए। यह होम्योपैथिक चिकित्सा भोजन द्वारा चिकित्सा से ठीक हो जाते हैं। टॉन्सिल में ये चीज़ें बहुत ही लाभदायक हैं। कौन सी देखिए, तुलसी। टॉन्सिल गले के रोग तुलसी की माला पहनने से नहीं होती। गाजर, टॉन्सिल गाजर का रस पीने से भी ठीक हो जाते हैं, इससे दांत भी मजबूत रहते हैं। लहसुन, टॉन्सिल होने पर लहसुन को बारीक पीसकर गर्म पानी में मिलाकर गरारे करने से भी लाभ होता है। फिटकरी, गर्म पानी में फिटकरी और नमक डालकर गरारे करें, इससे टॉन्सिल में लाभ होता है। नमक, गर्म पानी में नमक डालकर गरारे करने से टॉन्सिल, गले में दर्द, सूजन में लाभ होता है। टॉन्सिल में जब तक दर्द रहे हर रोज़ गरारे करते रहना चाहिए। चाय, चाय की पत्तियों को उबालकर छानकर इसके पानी से भी गरारे करने से लाभ मिलता है। ग्लिसरीन, गर्म पानी में ग्लिसरीन मिलाकर गरारे करने से टॉन्सिल में लाभ होता है। सिंघाड़ा, सिंघाड़े में आयोडीन अधिक होता है, गले के रोग टॉन्सिल में इसे खाना चाहिए। दोस्तों, आप इस जानकारी को समाज हित में अधिक से अधिक शेयर करें ताकि सभी लोग इस जानकारी को जानकर फ़ायदा उठा सकें। अधिक जानकारी के लिए आप इस वीडियो को देखें और अधिक से अधिक शेयर करें। तो दोस्तों, ये थी हमारी वीडियो टॉन्सिल के बारे में। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे कोई जानकारी मिले, प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल crazy India को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.